नमो नमः सर्वेभ्यः सर्वाभ्यश्च। सर्वेषां Shreyalayah अस्मिन् हार्दिकम् अभिनन्दनमस्ति। अद्य वयं सप्तमी कक्षायाः सुभाषितानि इति प्रथमपाठस्य अभ्यासकार्यं करिष्यामः। तर्हि प्रारम्भं कुर्मः।
नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सभी का संस्कृत Shreyalayah में हार्दिक स्वागत है। आज की वीडियो में हम सप्तमी कक्षा के सुभाषितानि प्रथम पाठ को सीखेंगे, इसके अभ्यास कार्य को हल करेंगे, प्रश्नोत्तर सभी हम हल करेंगे। बेटा, इनके हमने श्लोकों के उच्चारण को हमने पिछली वीडियो में सीख लिया था और आज हम प्रश्नोत्तर करते हैं। उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें, जिससे कि संस्कृत की सारी सहायक सामग्री, सारी वीडियोस आपके पास समय पर पहुंच जाएं और आपकी पढ़ाई सुचारू रूप से चलती रहे। तो बच्चों, अब शुरू करते हैं आज का मुख्य विषय प्रश्नोत्तर। इससे पहले देखिए शब्दार्थ दिए गए हैं, इन्हें आप सभी अपनी कॉपी में अवश्य नोट कर लें और याद भी कर लें। सारे शब्दार्थ बच्चों संस्कृत की हिंदी और फिर इंग्लिश में भी लिखा हुआ है। आप चाहें तो केवल संस्कृत के हिंदी अर्थों को ही नोट कर लें, क्योंकि परीक्षा की दृष्टि से देखें तो आपको हिंदी लिखने को भी नहीं आती है, इंग्लिश लिखने को भी नहीं आती है। संस्कृत टू संस्कृत ही परीक्षा होती है। लेकिन आप अगर इन शब्दों को जान जाएंगे, इनके अर्थों को सीख जाएंगे, तो आपको पाठ को समझने में बड़ी सहायता मिलेगी। तो बच्चों, ये सारे शब्दार्थ आप अपनी कॉपी में नोट भी करेंगे और इनको याद भी करेंगे। अब देखिए अभ्यास कार्य प्रारंभ होता है, जिसका प्रथम प्रश्न है, सर्वान श्लोकान सस्वरम गायत। सभी श्लोकों को सस्वर गाएं। सभी श्लोकों को सस्वर गाएं। ये देखिए, ये जो प्रश्न है इसमें आ, कहा गया है कि सारे श्लोकों का गायन करना है, जो कि हम पिछली वीडियो में कर चुके हैं। हमने उनका उच्चारण भी किया श्लोकों का और उनके अर्थों को भी समझा। तो अब हम अपनी कॉपी में जो कार्य करेंगे वो प्रश्न संख्या दो यहाँ से शुरू करेंगे। ठीक है, ध्यान से देखेंगे प्रश्न को। यथा योग्यम श्लोकांशान मेलयत, अर्थात श्लोक के अंशों का सही सही मिलान करें। अब देखिए क और ख दोनों स्थानों पर आपको श्लोक की पंक्ति का कुछ हिस्सा दिया गया है। हमने क्योंकि पूरे पाठ को पढ़ा है तो श्लोकों के अंश को हम जानते हैं और उसके अनुसार हम मिलान करेंगे। पहला देखेंगे धन धान्य प्रयोगेशु।
देखिए ध्यान से, धन धान्य प्रयोगेशु, धन और धान्य के प्रयोग करने में पैसा और अनाज, धान्य होता है अनाज भोजन, इसके प्रयोग करने में। तो इसके साथ क्या मिलेगा बच्चों? दूसरे वाली कॉलम से त्यक्त लज्जः सुखी भवेत। ये मिलेगा? नहीं। ना सद्भि किंचित आचरेश क्या ये था श्लोक में? नहीं। बहुरत्ना वसुंधरा? नहीं। हमें क्या करना है बच्चों? श्लोक को देखते हुए जितने भी श्लोक हमने पढ़े हैं पाठ में, उसके अनुसार ही हमें मिलान करना है, जैसा श्लोक में आया है। यदि आपको पहला नहीं आता है तो आप दूसरे को देख सकते हैं, किंतु क्योंकि मुझे इसका सही उत्तर पता है तो मैं आपको साथ साथ बता दूंगी। यदि आपको किन्हीं तीन का भी आता है तो पहले आप उन तीन का मिलान कर लें और बाद में बाकी दो जो बचेंगे उनका मिलान कर लें। तो देखिए धन धान्य प्रयोगेशु, इसका एक तरीका ये भी है कि पीछे देखो एक जैसे शब्दों का प्रयोग किया है, विद्यायाः संग्रहेषु च, यहाँ पर भी संग्रहेषु प्रयोगेषु लगभग एक जैसा इसमें विभक्ति वचन का प्रयोग हुआ है, तो हम इसको देखते हुए चौथे के साथ पहले को मिला देंगे। विद्यायाः संग्रहेषु च, ठीक है, धन धान्य प्रयोगेषु विद्यायाः संग्रहेषु च। फिर से इसको समझ लेते हैं। धन धान्य प्रयोगेषु विद्यायाः संग्रहेषु च, अर्थात पहले के साथ चौथे अंश को मिला दिया। विस्मय न ही कर्तव्य, अर्थात हैरानी नहीं करनी चाहिए किस बात में कि हमारी जो पृथ्वी है वो अनेक रत्नों वाली है। बहुरत्ना वसुंधरा तीसरे के साथ मिला देंगे। फिर है सत्येन धार्यते पृथ्वी, पृथ्वी को सत्य के आधार पर ही पृथ्वी हमारी टिकी हुई है, सत्य के बल पर, सत्य के द्वारा धारण किया गया है पृथ्वी को। तो इसके साथ सत्येन तपते रवि, इस अंतिम के साथ इसको मिला देंगे पांचवें के साथ। और इसके बाद है सद्भिर्विवादम मैत्रीम च ना सद्भि किंचित आचरेत, ये पहले के साथ। अब देखो आप कैसे समझेंगे इसको, एक बार देख लो कि सद भी इसमें भी आ रहा है, सद भी उसमें भी आ रहा है, कुछ इस तरह से भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है। ऐसी सत्येन धार्यते पृथ्वी में सत्येन यहाँ भी है और सत्येन तपते रवि सत्येन वहाँ भी है, तो इस प्रकार से भी आप मिलान कर सकते हैं। और फिर लास्ट में हमारा आखिरी विकल्प है आहारे व्यवहारे च त्यक्त लज्जः सुखी भवेत्। भोजन करने में, व्यवहार करने में जो लज्जा को छोड़ देता है वो सुखी हो जाता है। तो इस प्रकार से हमारा ये द्वितीय प्रश्न मिलान करने वाला हल हो गया है। इसको आप जब कॉपी में करेंगे तो सही विकल्प सामने सामने लिखेंगे, इस प्रकार से मिलान ना करके जो उत्तर जिसका बनता है उसके सामने ही सही उत्तर लिखते जाएंगे। ठीक है बच्चों, अब हम आगे चलते हैं दूसरे प्रश्न की ओर।
आ, अब आगे देखिए हाँ तीसरा प्रश्न है हमारा, एक पदेन उत्तरत, अर्थात एक ही शब्द में उत्तर दें। तो इसका पहला क भाग है पृथिव्याम कति रत्नानि। बहुत ही आसान है कि पृथ्वी पर कति अर्थात कितने रत्न हैं। तो हमने सबसे पहले श्लोक में ही पढ़ा था पृथिव्याम त्रीणि रत्नानि, इस तरह श्लोक था। तो पृथ्वी पर कितने रत्न हैं? तीन। तो उसके लिए हमें केवल एक ही शब्द में उत्तर देना है, तो हम क्या कहेंगे? त्रीणि। ठीक है, ये देखिए त्रीणि, ये उत्तर हमें इसका लिखना है। फिर है मूढ़ै कुत्र रत्न संज्ञा विधीयते, मूर्खों के द्वारा किसको रत्न कहा जाता है, रत्न की संज्ञा किसे दी जाती है? तो इसका सही उत्तर होगा पाषाण खंडेशु, पत्थर के टुकड़ों को। ये हम इसमें लिख देंगे पाषाण खंडेशु। ठीक है, इसके बाद देखिए पृथ्वी केन धार्यते, पृथ्वी किसके द्वारा धारण की गई है? तो इसका उत्तर तो आप सभी को पता है, बिल्कुल ही आसान है, सत्येन, बिल्कुल सरल सा उत्तर है। फिर है कही संगतिम कुर्वीत, किन के साथ हमें संगति करनी चाहिए? तो बार बार बताया गया है श्लोक में, सज्जनों के साथ ही संगति करें, सज्जनों के साथ ही बैठें, सज्जनों के साथ ही मित्रता करें। तो इसका उत्तर क्या है? सद्भिः, अर्थात सज्जनों के साथ। ठीक है बच्चों, फिर है लोके वशीकृति क्या का, लोक में यानी संसार में सबसे बड़ा वशीकरण क्या है, कैसे हम किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं? तो वो है क्षमा। क्षमा करके, माफ़ करके हम किसी को भी अपने वशीभूत अर्थात अपने से प्रसन्न कर सकते हैं। फिर है प्रश्न संख्या चार, इसमें कहा गया है रेखांकितानि, रेखांकित पदानि अधिकृत्य प्रश्न निर्माणं कुरुत, अर्थात रेखांकित शब्दों के आधार पर प्रश्न बनाएं। सत्येन वाति वायुः, सत्येन के स्थान पर हमें प्रश्न बनाना है। जो रेखांकित शब्द है बेटा वो हट जाएगा, उसको शब्द से हटा दिया जाएगा। सत्य से ही वायु बहती है, तो किससे वायु बहती है ये प्रश्न बनेगा। तो सत्येन के स्थान पर हम कहेंगे केन, और बाकी पूरा का पूरा हम प्रश्न में से ही लेंगे, वाति वायु पूरा लिखेंगे और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह भी लगाएंगे, केन वाति वायु ऐसे।
ठीक है? इसी प्रकार अगला प्रश्न है, सद्भि एव सहासीत, सज्जनों के साथ ही बैठना चाहिए। तो सद्भि के स्थान पर हमें प्रश्न बनाना है तो ये सद्भि शब्द हट जाएगा। बाकी पूरा का पूरा पीछे का शब्द जो भी है, दो शब्द यूँ के यूँ रहेंगे। सद्भि के स्थान पर आएगा कही कही एव सहासीत, किनके साथ बैठना चाहिए, एव सहासीत, दोनों शब्द आएँगे और अंत में हम प्रश्नवाचक चिन्ह लगाएँगे तो प्रश्न निर्माण वाला पूरा वाक्य प्रश्न बन जाएगा। वसुंधरा बहुरत्ना भवती, वसुंधरा अनेक रत्नों वाली होती है, पृथ्वी अनेक रत्नों वाली होती है। तो वसुंधरा शब्द को हटाना है, इसके स्थान पे प्रश्नवाचक शब्द को रखना है। तो वसुंधरा के स्थान पर हमने बनाया का, का बहुरत्ना भवती। पूरा हम वाक्य लिखेंगे और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगाएँगे। जब आप कॉपी में करेंगे तो आप जो दिया गया वाक्य है वो लिखें, उसके बाद पूरा प्रश्न बनाएँ और प्रश्नवाचक चिन्ह भी लगाएँ। तो इस प्रकार से हमारा ये तीसरा भी विकल्प ग हो गया। आगे चलते हैं। इसके बाद देखिए घ, घ विकल्प की ओर चलेंगे तो इसमें विद्यायाः संग्रहेषु त्यक्त लज्जः सुखी भवेत्। विद्यायाः संग्रहेषु अर्थात विद्या को इकट्ठा करने में जो लज्जा को छोड़ देता है वो सुखी हो जाए। तो विद्यायाः के स्थान पर प्रश्न बनेगा कस्याः, किसके, विद्या के, किसके। षष्ठी विभक्ति का एक वचन। किम शब्द के रूप चल रहे हैं बच्चों ये, स्त्रीलिंग कहीं पुल्लिंग, जिस भी प्रकार का शब्द हमें दिया गया है रेखांकित, उसके अनुसार ही विभक्ति वचन हमें लगाने होते हैं। सद्भि मैत्रीम कुर्वीत, सज्जनों के साथ मित्रता को करें। तो सद्भि मैत्रीम के स्थान पर मैत्रीम शब्द हट जाएगा, काम शब्द आ जाएगा, काम। और इससे पहले जो शब्द है सद्भि वो भी रहेगा, कुर्वीत जो बाद में है वो भी रहेगा, केवल ये पूर्ण विराम हट जाएगा, प्रश्नवाचक चिन्ह हम लगा देंगे। ठीक है, इस प्रकार से प्रश्न निर्माण का हमारे सारे के सारे वाक्य पूरे हो गए। अगले प्रश्न की ओर चलेंगे, जो है पांचवा प्रश्न। प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत, अर्थात प्रश्नों के उत्तर लिखो। क में दिया गया है कुत्र विस्मय न कर्तव्यः, किस बात में हमें हैरानी नहीं करनी चाहिए। तो बच्चों सोचो जरा, किस बात में हमें हैरानी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आप सारे श्लोकों को पढ़ चुके हैं, पूरा पाठ आप पढ़ चुके हैं, तो उसके आधार पर हमें बताना है कि बहुरत्ना वसुंधरा की हमारी जो वसुंधरा है वो अनेक रत्नों वाली है, इस बारे में हमें हैरानी नहीं करनी चाहिए। बहुरत्ना वसुंधरा इति विस्मयः न कर्तव्यः। ये कुत्र शब्द हट जाएगा। बहुरत्ना वसुंधरा इति, इसके बाद से सारा विस्मय न कर्तव्य ये आ जाएगा और लास्ट में पूर्ण विराम हम लगा देंगे। तो ये उत्तर पूरा हुआ। पृथिव्याम त्रीणि रत्नानि कानि, पृथ्वी पर तीन रत्न कौन कौन से हैं? ये देखिए पृथिव्याम, इसका उत्तर लिखेंगे पृथिव्याम जलम अन्नम सुभाषितम, जल अन्नम यानी भोजन, और तीसरा क्या है? सुभाषितम। सुभाषितम इति त्रीणि रत्नानि, ये हम इसमें उत्तर में लिखेंगे। पृथिव्याम जलम अन्नम सुभाषितम इति त्रीणि रत्नानि, ये तीन रत्न हैं। ठीक है बच्चों, इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और साथ साथ आप उत्तर को वीडियो रोक रोक के उत्तर को लिख भी सकते हैं। त्यक्त लज्जा कुत्र सुखी भवेत्, त्यक्त लज्जा यानी जिसने लज्जा छोड़ दी है वो किस प्रकार से कहाँ सुखी हो जाता है। त्यक्त लज्जा कुत्र सुखी भवेत्। देखिए बच्चों, हम इसको थोड़ा सा श्लोक में से ढूंढने का भी तरीका आपको बता देते हैं। सारे उत्तर अगर मैं लिखती जाऊंगी तो आपको उत्तर खोजने नहीं आएंगे, इसके लिए मैं आपको श्लोक की ओर ले चलती हूँ जहाँ पर ये श्लोक आया है। आप उसमें से कैसे उत्तर खोजें ये एक बार सीख लें। ये देखिए हमारा जहाँ श्लोक आया है ये वाला श्लोक, वहाँ चलेंगे। ये देखिए ध्यान से, यहाँ पर श्लोक में लिखा है आहारे व्यवहारे च त्यक्त लज्जा सुखी भवेत्। पांचवा श्लोक देखें ध्यान से, पांचवें श्लोक की ओर देखिए। आहारे व्यवहारे च दूसरी पंक्ति त्यक्त लज्जा सुखी भवेत्। तो ये जो पंक्ति है ये बिल्कुल पूरी तरह से उत्तर के रूप में आपको काम आएगी। ठीक है, ये आपने उत्तर के रूप में लिखनी है। इसी तरह से जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं सभी के उत्तर श्लोकों के अंदर ही छिपे हुए हैं, केवल आपको उसको पहचानना है और अपनी कॉपी में नोट करना है। चलिए आगे चलते हैं अभ्यास कार्य की ओर। इसके बाद देखो हमें रिक्त स्थान भरने हैं। प्रश्न है मंजूषातः पदानि चित्वा लिंगानुसारं लिखत। बच्चों आपको पता है, आप छठी कक्षा में पहले पढ़ चुके हैं कि Sanskrit भाषा में पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग तीन प्रकार के शब्द हमें मिलते हैं। तो हम कैसे पहचानते हैं कि पुल्लिंग वाले शब्द कौन से हैं, स्त्रीलिंग वाले कौन से हैं और नपुंसकलिंग के कौन से हैं। एक साधारण सा अगर आपको मैं तरीका बताऊं तो उसमें जिन शब्दों के पीछे आ की मात्रा लगी होती है या बड़ी ई की मात्रा लगी होती है बच्चों तो उन्हें हम स्त्रीलिंग का शब्द समझते हैं, ठीक है? लेकिन हमेशा ऐसा होता है, ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन अधिकांशतया ऐसा ही होता है। तो अब देखिए यहाँ पर वसुंधरा, इसमें आ की मात्रा लगी है, पृथ्वी, इसमें ई की मात्रा लगी है तो ये दोनों शब्द क्या हुए? स्त्रीलिंग के हुए। इन्हें हम यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है? तो देखिए फिर से बताती हूँ, जिन शब्दों के पीछे आ की मात्रा या दीर्घ ई बड़ी ई की मात्रा लगती है, उनको हम संस्कृत में स्त्रीलिंग का शब्द मानते हैं। और साथ ही जिन शब्दों में विसर्ग लगा होता है, विसर्ग समझते हो, बराबर में दो बिंदियाँ, जब विसर्ग लगा होता है तो उसको हम पुल्लिंग का शब्द मानते हैं। जैसे वहनी, रवि, ये क्या है? वहनी, रवि, ये क्या है? ये आपके पुल्लिंग के शब्द हैं। अब देखिए इसको कैसे हम हल करेंगे। एक एक शब्द को देखते जाएँगे और रिक्त स्थानों में लिंगानुसार उसको लिखते जाएँगे। तो रत्नानी देखो, जैसे आपने छठी में रूप याद किए हैं, फलम फले फलानी, ऐसे ही रत्नम रत्ने रत्नानी। तो ये नपुंसक लिंग का शब्द होता है। तो रत्नानी जो पहला शब्द है वो नपुंसक लिंग में आएगा, ठीक है। इसमें हम लिख देंगे रत्नानी यहाँ वाले रिक्त स्थान में। फिर है वसुंधरा, वो आपका स्त्रीलिंग का शब्द है, तो क्योंकि पीछे आ की मात्रा है तो उसको हम स्त्रीलिंग वाले कॉलम में यहाँ पर नीचे लिख देंगे। सत्येन, ये सत्य शब्द नपुंसक लिंग का होता है बच्चों, तो इसलिए हम इसको यहाँ नपुंसक लिंग वाले कॉलम में इस तालिका में यहाँ पर हम लिख देंगे। फिर है सुखी, सुखी, दुखी, मंत्री, ये शब्द पुल्लिंग के होते हैं, तो यहाँ पर हम सुखी शब्द को पुल्लिंग वाले रिक्त स्थान में लिख देंगे। फिर है अन्नम, पीछे म है तो ये नपुंसकलिंग का है, इसको हम यहाँ नपुंसकलिंग वाले रिक्त स्थान में डाल देंगे। फिर है वह नहीं, विसर्ग लगा है, वह नहीं, ये बच्चों पुल्लिंग का शब्द है तो इसको हमने यहाँ लिख दिया। फिर है रवि ही, रवि भी पुल्लिंग का है, सूर्य, इसको भी हमने पुल्लिंग वाले में लिख दिया। फिर है पृथ्वी, पृथ्वी स्त्रीलिंग वाले में, और संगतिम ये भी स्त्रीलिंग वाले में, संगतिम। ठीक है बच्चों, ये प्रश्न हमारा हल हो गया है। अब हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सातवां प्रश्न।
इसमें हमें बताना है कि दिए गए पदों में धातु कौन सी है। अधोलिखित पदेषु धातवः के सन्ति। दिए गए पदों में धातु कौन सी है? अब हम एक एक पद को पढ़ेंगे। करोति, जैसे पठति, लिखति, ऐसे करोति। ये एक क्रियापद है। इसमें मूल में धातु क्या है इसके, वो हमें पहचानना है। तो बच्चों, करोति का अर्थ होता है करता है या करती है वर्तमान काल में। तो इसके मूल में जो धातु है वो क्री धातु है, जिसका अर्थ है करना, क्री। ऐसे ही पश्य मतलब देखो, पश्य जो हमारा यहाँ पर रूप मिलता है क्रियापद, उसके मूल में देखें हम तो देखने के अर्थ में हमारे पास धातु है दृश्य, दृश्य धातु। ठीक है, ये हम इसके सामने रिक्त स्थान में भर देंगे, दृश्य। द द के नीचे री और श में हलंत। भवेत अर्थात हो, यहाँ पर भू धातु है होने के अर्थ में। ठीक है बच्चों, अब हम आगे चलते हैं। आगे देखिए तिष्ठति। तिष्ठति के लिए तिष्ठति होता है ठहरता है या ठहरती है। तिष्ठति में कौन सी धातु है? स्था धातु, ठहरने के अर्थ में। स्था का अर्थ होता है ठहरना। तो इस प्रकार से हमारे ये पूरा पाठ के सारे प्रश्नोत्तर हो गए हैं। इसको आप अपने कॉपी में अवश्य हल करें। मिलेंगे अगली वीडियो में बच्चों। खूब मेहनत करो, स्वस्थ रहो, अपना ध्यान रखो और खूब पढ़ाई करो। नमो नमः, शुभमस्तु, पुनः मिलामः।